अब हमारा है change of states of matter, यानी जो मैटर है वो स्टेट चेंज कैसे करती है, ठीक है। देखो अब ये क्या है, हमारे पास सॉलिड है। सॉलिड को हम जब हीट करते हैं, गर्म करते हैं, तो वो लिक्विड में चेंज हो जाता है। जैसे आपने आइस को किया, बर्फ को गर्म किया, वो किसमें चेंज हो गया, लिक्विड में। इस प्रोसेस का नाम है मेल्टिंग। क्या नाम है? मेल्टिंग। ओके, अच्छा अब फिर लिक्विड को आप गर्म करोगे तो वो किसमें चेंज हो जाएगा, गैस में, है ना, गैस में चेंज हो जाएगा। तो इसको हम कहते हैं, आ, अगर नेचर में अपने आप होता है, जैसे हम कपड़े सुखाते हैं, कपड़ों में से पानी चला जाता है ना, गैस में कन्वर्ट हो जाता है, तो हम उसे इवेपोरेशन कर कहते हैं। लेकिन अगर हम उसे गैस पे बर्तन में रख के कर रहे हैं, चाय बनाते हैं, पानी गर्म होता है ना, उबलता है, तो उसको हम बॉइलिंग कहते हैं। ओके, अब इसका उल्टा चलते हैं। अब गैस है, गैस से आप लिक्विड में आ सकते हो, वाटर वेपर होता है, प्लेट्स पे लग जाता है ना, जैसे आपने पानी उबाला, एक उसको प्लेट से ढक दिया, फिर पानी उबलने लग गया, प्लेट को आपने नीचे रख दिया, तो प्लेट पे बूंदे आ जाती है ना, वो बूंदे कहाँ से आती हैं? जो वो वाटर वेपर कन्वर्ट हुआ होता है ना, वो बाहर जब हमने वहाँ से हटा दिया तो वो ठंडा हो गया, तो वो उसमें कन्वर्ट हो गया लिक्विड में। तो इस प्रोसेस को हम कंडेंसेशन कहते हैं। फिर लिक्विड को आप और ठंडा करो, फ्रिज में रख दो, क्या बन जाती है? बर्फ, आइस बन जाती है ना दोबारा से, तो उसको हम फ्रीजिंग कहते हैं। तो अब ये आपकी अलग अलग है। जैसे मेल्टिंग को डिफाइन करो, the process of changing of solid into liquid, ठीक है, when we increase the temperature is called melting. The process of changing of liquid into gas, okay, when we increase the temperature is called boiling. The process of changing of gas into liquid when we decrease the temperature, पहले इंक्रीज है, अब ऐसे आएँगे तो decrease, when we decrease the temperature is called condensation. The process of changing of liquid into solid when we decrease the temperature is called freezing. ये रहा आपका freezing. When the process where a liquid changes into solid on cooling, on cooling मतलब decreasing the temperature. What happens when we take ice cream? जब हम आइसक्रीम लेते हैं, रेफ्रिजरेटर से बाहर निकालते हैं, क्या होता है? वो मेल्ट होने लग जाती है। What happens? This happen due to the change in temperature. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि टेम्परेचर ज्यादा हो जाता है, टेम्परेचर का चेंज हो जाता है। कैसे? टेम्परेचर जो रेफ्रिजरेटर की बाहर है वो ज्यादा है then the temperature inside the refrigerator. तो रेफ्रिजरेटर के अंदर टेम्परेचर कम है और बाहर ज्यादा है, यानी रेफ्रिजरेटर के अंदर ठंडक है और बाहर गर्मी है।
This increase in temperature cause the rise cause the ice cream to melt. तो ये जो राइज हुआ टेम्परेचर में, इसकी वजह से आइसक्रीम मेल्ट हो गई। The process wherein a solid changes to liquid because of increase in its temperature is called melting. तो इसमें पहला क्वेश्चन बनेगा आपका मेल्टिंग का। प्रोसेस जहाँ पे सॉलिड जो है लिक्विड में चेंज होता है, जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो उसको हम मेल्टिंग कहते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनेगा, what happens when we heat a solid. जब हम एक सॉलिड को हीट करते हैं तो क्या होता है? When the solid is heated its particles start to shake, हिलने लगते हैं और उनमें हीट आने लगती है। टेम्परेचर एट विच, अब टेम्परेचर जिस पे सॉलिड मेल्ट होना शुरू होता है उसे हम कहते हैं मेल्टिंग पॉइंट। और इस मेल्टिंग पॉइंट पे पार्टिकल जो होते हैं सॉलिड के वो थोड़े दूर दूर हो जाते हैं। अब पार्टिकल्स अगर दूर दूर हो गए तो वो क्या बन गया? लिक्विड। ये हम बता चुके हैं ना पहले, बहुत पास पास होंगे तो सॉलिड, दूर होए तो लिक्विड। अब आप इसका आंसर क्या लिखेंगे? What happens when we heat a solid. When we heat a solid, ठीक है, अब उसमें होगा it changes into liquid state. Okay, it changes into liquid state as particles start to shake and gain heat. Okay, next solid to liquid. What happens when we place a bottle filled? जब आप पानी की भरी हुई बॉटल फ्रिज में रखते हैं तो क्या होता है? कुछ टाइम बाद वो फ्रीज हो जाती है ना, जम जाती है। क्यों होता है? दिस हैपन ड्यू टू फिर से चेंज इन टेम्परेचर। अब कम से हमने ज्यादा कर दिया, द टेम्परेचर इनसाइड कम है आउटसाइड से, तो decrease in temperature causes water to freeze. जो टेम्परेचर में डिक्रीज हुआ उसकी वजह से आइस जम गई। अब ये फ्रीजिंग की द प्रोसेस, जब लिक्विड चेंजेस, जब एक लिक्विड चेंज होता है सॉलिड में कूलिंग करने पे या ऑन डिक्रीजिंग टेम्परेचर, हम उसे कहते हैं फ्रीजिंग। अब यही आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा, what happens when we cool a liquid. जब आप एक लिक्विड को कूल करते हो, ठंडा करते हो, तो क्या होता है? अब वो टेम्परेचर जिस पे लिक्विड जो है वो जमना शुरू होता है, फ्रीज होना शुरू होता है, उसे हम कहते हैं फ्रीजिंग पॉइंट। ओके, अब क्या होता है देखो, अब इसका आंसर आप क्या लिखोगे? What happens when we cool a liquid. When we cool a liquid it changes into solid. उल्टा हो गया ना ऊपर वाले का, इट चेंजेस इनटू, चेंजेस की स्पेलिंग ठीक कर लेना, solid. As its particle start to lose heat and comes closer, क्योंकि अब पार्टिकल्स वो हीट देने लगते हैं, ठंड में रख दिया ना तो एनर्जी कम होने लगती है और वो पास पास आने लगते हैं। अब वो कह रहे हैं जो फ्रीजिंग पॉइंट है, पार्टिकल्स जो है वो अपनी पोजीशन पे सेट हो जाते हैं, पास पास आके सेट हो गए, उनमें मूवमेंट बंद हो गई, एकदम से बंद नहीं होती, थोड़ी थोड़ी होती है, और वो क्या बन जाते हैं, सॉलिड।